नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज का जो सेशन है इम्यूनिटी सिस्टम के ऊपर बनाया गया है कि हम अपना इम्यूनिटी सिस्टम को कैसे हम बूस्ट करें, कैसे हम इंक्रीज करें। चूँकि आप तो देख रहे हैं आज के दौर में किस तरह का माहौल हो गया है, ऐसे में यदि हमारी इम्यूनिटी वीक रह जाती है तो हमें कई तरह के डिजीज़ हो जाते हैं। एक्चुअली दोस्तों इम्यूनिटी से क्या मतलब, इम्यूनिटी का मतलब ये हुआ कि हमें कोई भी बाह्य रोगों से लड़ने की क्षमता हमारे शरीर के अंदर हो जाए। इम्यूनिटी का अर्थ ये नहीं होता है कि हम कितने स्ट्रांग दिखते हैं, कितने हैवी पर्सनालिटी के दिखते हैं, ये इम्यूनिटी से कोई भी मायने नहीं रखता है। इम्यूनिटी का अर्थ होता है कि आप कितने अंदर से स्ट्रांग हैं कि बाहर के कोई भी डिजीज़ हैं वो आप पे जल्दी से हावी नहीं हो सकते हैं। आपका शरीर अंदर से इतना स्ट्रांग रहेगा, इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग रहेगी कि आप कोई भी बाह्य रोग है उससे आप फाइट कर सकते हैं, आपकी इम्यूनिटी, और आपको रोग नहीं होगा। तो आइए दोस्तों वीडियो में हम इसी इम्यूनिटी के ऊपर बात करेंगे कि हमें इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कैसे करना है, हम क्या यूज करें, अपने दिनचर्या में क्या बदलाव करें कि हमारा शरीर जो है, हमारे शरीर अंदर से स्ट्रांग हो, हमारा इम्यूनिटी बढ़े, क्या हम खाएं, क्या हम यूज करें कि हमारी इम्यूनिटी बरकरार रहे। तो आज के सेशन में मैं इसी के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ। तो आइए दोस्तों हम वीडियो में आगे चर्चा करते हैं इम्यूनिटी के ऊपर। तो दोस्तों आज तो देख ही रहे हैं कि आजकल का माहौल कैसा है और इम्यूनिटी सिस्टम ऐसे में वीक है तो हम कितने भयानक स्थिति में आ सकते हैं, ये शायद आपको मालूम होगा। क्योंकि आज जो भी डिजीज़ हमारे अगल-बगल दिखाई दे रही है, छिपा नहीं है वो, और ऐसे में यदि हमारी इम्यूनिटी वीक है तो हम उस रोग के शिकार हो सकते हैं। तो दोस्तों आइए हम देखते हैं कि इम्यूनिटी को कैसे स्ट्रांग बनाएं। सबसे पहले दोस्तों हमें अपनी जो दिनचर्या है, डेली का जो रूटीन है, उसे चेंज करना पड़ेगा और उसे देखना पड़ेगा। यदि सही है तब तो ठीक है, नहीं सही है तो एक बार आप देख लें कि आप सही समय पर सोते हैं या नहीं सोते हैं, सही समय पर जगते हैं या नहीं जगते हैं। डेली जो एक्सरसाइज आपको करना है अपने बॉडी को फिट करने के लिए, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज वगैरह, कार्डियो वगैरह, वो आप करते हैं या नहीं करते हैं, ये सारा चीज़ आपको चेक करना होगा। इसके अलावा आपका खान पान, आपके खान पान में क्या आप यूज कर रहे हैं, कहीं आप इस तरह का डाइट तो यूज नहीं कर रहे हैं कि जो कि आपको जंक फूड हो इत्यादि, इस तरह का डाइट तो यूज नहीं कर रहे हैं। तो आप अपने खान पान पर भी विशेष ध्यान रखिए कि आप क्या खा रहे हैं और क्या उससे बेनिफिट है या नहीं है, या सिर्फ पेट भरने के लिए खा रहे हैं, तो ऐसा आपको नहीं करना है। तो इम्यूनिटी को बरकरार करने के लिए आपको सही ढंग से अपनी दिनचर्या को रखना होगा, सही समय पर सोना, सही समय पर जगना, अपने खान पान पर विशेष ध्यान रखना, ये बहुत ही ज़रूरी है। ऐसे में दोस्तों बहुत सारा Immunity Booster Products भी मार्केट में आ गया है। मैं आज एक कुछ प्रोडक्ट्स यहाँ पर बताऊंगा AWPL company के। आपको बता दूं मैं कि शॉर्ट्स 30 जो कि AWPL का immunitybooster है। यहाँ तक कि AWPL company के MD and CEO mister Sanjeev Kumar ने यहाँ तक कर दिया कि शॉर्ट्स 30 जो है वर्ल्ड का the best number 1 antioxidant है। और मैं थोड़ा सा यहाँ ब्रीफ कर दूँ आपको कि शॉर्ट्स 30 जो है, जो 30 इसमें लगा हुआ है, 30 एक्चुअली इसे 30 इंग्रेडिएंट से बनाया गया है और ये 30 ml का प्रोडक्ट है। 30 यूनिट्स हैं। एक पैक जब खरीदिएगा आप तो उसमें 30 यूनिट्स मिलेंगे। 30 ml का प्रोडक्ट्स है ये, तो काफ़ी ज़बरदस्त है, आप इसको यूज करके देख सकते हैं। वर्ल्ड बेस्ट एंटीऑक्सीडेंट है जैसा कि एमडी सर ने कहा। इसके बाद AWPL company में और भी प्रोडक्ट्स हैं, जैसे वायरल डॉक हुआ, इम्यूनोडॉक हुआ, ये सब इम्यून बूस्टर के प्रोडक्ट्स हैं, आप इसको यूज कर सकते हैं। यहाँ तक कि इम्यूनिटी ड्रॉप नाम से भी प्रोडक्ट आ चुका है जिसको कि आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा भी मार्केट में बहुत सारे immunitybooster products हैं आयुर्वेदा के। और दूसरी बात यह है दोस्तों, कोई भी प्रोडक्ट्स जब आप इस्तेमाल करते हो, यूट्यूब के ज़रिए सुनते हो, आप धड़ल्ले से प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करते हो, तो ऐसा नहीं करना है, क्योंकि हमारा जो ह्यूमन बॉडी है कई अलग-अलग डिजीज़ हमें हो सकती है। किसी को हो सकता है किसी फूड से, विशेष फूड से एलर्जी हो, जैसे अब डायबिटीज़ का कोई पेशेंट है उसको एप्पल खिलाए जा रहे हैं तो ये ऐसा सही नहीं है। तो आपको प्रोडक्ट्स के इंग्रेडिएंट्स को भी देखने हैं। इसके लिए आपको हेल्थ जो एक्सपर्ट हैं उनसे सलाह लेना होगा कि मेरा जो बॉडी है वो इस इंग्रेडिएंट्स, ये सारे इंग्रेडिएंट्स को एक्सेप्ट कर सकता है, मतलब मेरे लिए benifits है या नहीं है, ये सारा चीज़ आपको चेक करके ही प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल करना है। ऐसा नहीं है कि मैं बोले जा रहा हूँ कि ये बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है और आप धड़ल्ले से यूज कर रहे हो और पता चले कि आपका बॉडी के लिए वो, वो खतरा साबित हो गया, तो ये नहीं यूज करना है। हाँ, हालांकि आयुर्वेद के प्रोडक्ट्स साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बट यदि आपको एलर्जिकल प्रॉब्लम है और किसी खास इंग्रेडिएंट से आपको एलर्जी है और ऐसे में उस प्रोडक्ट्स में वो इंग्रेडिएंट्स है तो क्या होगा, आपको थोड़ा सा परेशानी तो होगा, तो आपको इसका विशेष ध्यान रखना है। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लग रहा है ये हमको कमेंट करके बताइएगा। और मैं थोड़ा सा एक बात और कहना चाहूँगा कि मेरे वैसे भाई, वैसे व्यूअर जो हैं, जो थोड़ा सा या उनके घर में कोई भी एडिक्शन एडिक्टेड हैं, जैसे तंबाकू हुआ, पान हुआ, गुटखा हुआ, बीड़ी हुआ, सिगरेट हुआ, तो थोड़ा सा उसको चेंज करने की, थोड़ा सा छोड़ने की उसको कोशिश करें। और उसको छोड़ने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है। ऐसे तो AWPL company में एडिक्ट डॉग करके प्रोडक्ट है, लेकिन मैं यहाँ प्रोडक्ट का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ। आप यदि अंदर से आपका will power है और आप उसको छोड़ना चाहते हैं तो आप स्वतः छोड़ सकते हैं। आपको पता है कि कोई भी नशे की यदि हमें लत है, यदि किसी नशे वाली सामानों का, जैसे शराब हुआ, बीड़ी हुआ, सिगरेट हुआ, गुटखा हुआ, खैनी हुआ, पान हुआ, तो ऐसे में इम्यूनिटी की हम बात कर रहे हैं तो इम्यूनिटी इससे डिक्रीज होती है, इंक्रीज नहीं होती है। तो आप इसको छोड़ने की कोशिश कीजिए। और रही बात इम्यूनिटी की, तो सही ढंग पे जगना, सही समय पर सोना, इसके अलावा डेली वर्कआउट जो आप करते हैं थर्टी मिनट्स या फिफ्टीन मिनट्स ही करते हैं आप बॉडी को फिट करने के लिए, वो भी सही है। इसके अलावा अपने खान पान पर विशेष ध्यान रखिए और ऐसे में बहुत सारे immunitybooster Products हैं, उनका ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। और दोस्तों फ़िलहाल में आप अभी का जो माहौल है ऐसे में अपने मास्क को बराबर यूज कीजिए, बाहर निकलिए तो मास्क का इस्तेमाल कीजिए। यहाँ तक कि मास्क का भी विशेष ख्याल रखिए कि सही ढंग का मास्क हो, यदि हम उसको रीयूज कर रहे हैं तो क्या वो रीयूज रीयूज करने लायक है या नहीं है, इसके ऊपर भी विशेष ध्यान दीजिए, क्योंकि हो सकता है कि वो रीयूज का मास्क ना हो और ऐसे में आपको और भी ज़्यादा अलग-अलग बीमारियों का सामना करना पड़े। इसके अलावा ज़रूरी ना हो तो किसी चीज़ का जल्दी से टच ना करें और टच करें तो विशेष ध्यान रखें कि हम अपना हाथ धो लें। इसके अलावा हैंड सैनिटाइज़र रखिए, साबुन रखिए, समय सही समय पर हाथ धोते रहिए। तो हम जो अभी का माहौल है आप तो देख रहे हैं, तीन साल से ये माहौल चले आ रहा है, ऐसे में हमको समझ जाना चाहिए कि हमको इसी माहौल इसी परिवेश में रहना है। तो हम अपने हेल्थ पर विशेष ध्यान रखें, अपने अगल-बगल सब लोग को बताएं, अवेयरनेस फैलाएं कि आपको किस ढंग से रहना है और अपने हेल्थ को सही ढंग से रखिएगा, अपनी दिनचर्या को बदल दीजिए, सही से सही ढंग का खान पान रखिए, क्या खाएं क्या पिएं, इसकी यदि जानकारी आपको हो गई तो इम्यूनिटी कोई बड़ी चीज़ नहीं है, इम्यूनिटी सबकी स्ट्रांग हो जाती है। यदि आपको किसी चीज़ से एलर्जी है तो एलर्जिकल के प्रोडक्ट्स भी बहुत सारे हैं मार्केट में, आप एलर्जिकल प्रोडक्ट्स का भी इस्तेमाल कीजिए। तो इम्यूनिटी जो है आपके ऊपर है, आप कितना भी स्ट्रांग कर सकते हैं इम्यूनिटी को, उसके लिए आपको जो मैंने अभी वीडियो में पहले बताया है, सही ढंग पे सोना, सही ढंग पे जगना, इसके अलावा खान पान का विशेष ध्यान रखना, अब एक्सरसाइज डेली करना, ये सब इम्यूनिटी को बढ़ाने वाले फैक्टर हैं। इसके अलावा immunitybooster Products हैं, उनका भी इस्तेमाल करते रहिए, अपने शरीर की सफाई रखिए, सही से मास्क का इस्तेमाल कीजिए, आप किसी चीज़ को यदि टच कर रहे हैं तो हाथ सही समय पर धोते रहिए। इन सारी चीज़ों का विशेष यदि ध्यान रखते हैं तो हम इस समय जो है, जो अभी चल रही है देश में स्थिति, हम बच सकते हैं। तो ऐसे में दोस्तों वीडियो को मैं यहीं पे एंड करूंगा। दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये आपको वीडियो जो इन्फॉर्मेशन देने के लिए मैं बनाया था वो आपको कैसा लगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो मैं और भी नए और आइडियाज़ लेकर आऊँगा कि घर बैठे आप इम्यूनिटी को और किस ढंग से स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर नए अपडेट्स, नए वीडियो, नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।